इं मित्रों सुन्दर सी वीडियो को लाइक जरूर करे, कौन सी स्त्री अपने पती को मरवा सकती है। कड़वा है, पर सच है, अगर आप शादी शुदा हैं, तो ये वीडियो जरूर देखना एक जादूगर्णी राणी की कहानी। मित्रों किसी नगर में एक विक्रम नाम का नौजवान रहता था। विक्रम बहुत ही इमानदार और सीधा सज्जन व्यक्ति था, लेकिन उसके पास इतना धन नहीं था, जो अपनी जिंदगी ठीक से चला पाता। इसलिए वो मन ही मन कुछ दुखी सा रहता था। एक दिन उसके मित्र ने उसे राजा के दरबार में जाने की सलाह दी। विक्रम राज दरबार में पहुँचा, और राजा से अपने लिए काम मांगा। राजा ने भी उसकी बुद्धिमत्ता को देखकर उसे अपने यहां नौकरी पर रख लिया। विक्रम सिंह ने बहुत ही कम समय में कुछ अच्छे अच्छे काम करके राजा के दिल को जीत लिया। राजा सरवन सिंह ने उसके काम से प्रसन्न होकर उसका वेतन भी बढ़ा दिया। विक्रम सिंह की आर्थिक स्तिती जल्दी ही सुधर गई। एक जादूगर की शिश्या कनका नाम की लड़की से उसका विवाह हो गया। कनका जादू करने में बढ़ी माहिर थी। उसने अपन से भैभीत हो गया। कनका ने अपने पती को समझाया कि देखो घबराने की कोई बात नहीं है। मैं यह काम किसी को हानी पहुंचाने के उद्देश्य से नहीं करती हूँ। बलकि मैं अपने जादू का प्रयोग हमेशा दुष्टों को सजा देने के लिए करती हूँ। मैं नजर राजा साहब के राज्य पर है। वो उनसे उनका राज्य छीन कर किसी और को देना चाहती है। और हो सकता है कि वो इसके लिए अपने पती की हत्या तक करवा दें। क्योंकि कहते हैं दूसरे पुरुष के प्रेम में पागल काम वासना में अंधी और लोब के वशीभ लगा, प्रिय, राणी के बारे में तुम इतना कैसे जानती हो। तब कनका कहती है, हे प्राणनाथ, जितनी विद्या राणी जानती है उतनी ही मैं भी जानती हूँ। मैंने अपने जादू से ही इस बात का पता लगाया है कि राणी राजा से जूठा प्रेम करती है। विक रानी ने बताया कि रानी ने अपने महल के पास खड़े एक पीपल पर एक देवता पाल रखा है। वो उसी के कंधे पर बैठ कर रोज पहाडों पर जाती है और अपने प्रेमी से मिलकर रात में ही वापस लोट आती है। अगर आप चाहो तो उसे मैं दिखा सकती हूँ। मित्रों विक्रम सिंह ने अपनी पतनी के मुह से जो कुछ सुना था वो सब राजा सरवन सिंह को बता दिया कि आप की स्त्री बच्चलन है। वो रोज रात को अपने आशिक से मिलने पहाडों पर जाती है। मित्रों विक्रम सिंह के मुख से अपनी राणी का चरित्र सुनकर राजा सरवन सिंह आबाग से रह गए। पहले तो उन्हें विश्वास ही नहीं हुआ कि उनकी प्रियरानी उनके साथ ऐसा कर सकती है। फिर सोचा, चलो, मैं इस बात की परीक्षा करके देखता हूँ कि मेरा नौकर जो कह रहा है, उस बात में कितनी सच्चाई है। मित्रों, अगले दिन सच्चाई जानने के लिए राजा ने एक चालाकी चली, अपनी जगह अपने बिस्तर पर अपने नौकर को लिटा दिया और उसे चादर से उढ़ा दिया, और स्वयम उस पीपल के पेड़ में जाकर छुपकर बैठ गया। मित्रों, इधर जैसे ही आधी रात का समय हुआ, राणी चुपचाप अपने बिस्तर से उठी और उसी पीपल के पास जाकर खड़ी हो गए। रात भर उनकी आँखों में नींद नहीं आई, सुबह होने पर उन्होंने देखा कि राणी अपने कमरे में सो रही है, ये देखकर पहले तो उन्हें आश्चर्य हुआ कि राणी इतनी दूर जाकर और रात में ही कैसे लोट आई, राणी के उठने पर राजा ने उससे पू देख लिया, तुम मेरी आँखों में धूल जोंकर किसी और से मिलने जाती हो, राणी बोली, महराज, जब आपने सब कुछ देखी लिया है, तुम मुझसे पूछ क्यों रहे हो, मित्रों, इतना सुनते ही राजा को क्रोध हा गया, राजा सरवन सिंह ने राणी के गाल पर एक तमाचा जढ़ दिया, राणी अपने गाल पर हाथ रख कर काफी देर तक आंसू बहाती रही, राजा ने कहा, आज के बाद तुमने ये गलती फिर की, तो मैं तुम्हें ऐसा दंड दूँगा कि तुम हमेशा याद रखोगी, दोस्तों राणी समझ गई कि अब राजा उसे अवश्य दंड देगा, लेकिन वो अपने आशिक से मिले बिना नहीं रह सकती थी, इसके लिए राणी सोचने लगी कि इसके लिए मुझे ऐसी कोई तरकीब सोचनी चाहिए कि सांप भी मर जाए, और लाठी भी न तूटे, मित्रों आदी रात को जब राजा गहरी नी मिले तो सभासदों में चिंता हुई कि राजा सहब कहां गायब हो गए, मुख्यमंत्री ने राजा सहब को खोजने के लिए चारों और संदेश वाहग भेज दिये, हर जगह खोजने के बाद भी राजा का कोई अता पता नहीं था, कई दिन हो गए राजा का कोई पता नहीं अंत में राणी से इस बात का परामर्श लिया राणी ने कहा कि आप चिंता ना करे मेरा एक भतीजा है सज्जन सिंह बहुत ही बहादूर और योग्य है उसे ही राज सिंह हासन पर बैठा दो दोस्तो राणी के कहने पर उसके भतीजे सज्जन सिंह को राजगद्धी का मालिक बना दिया गया सज्जन सिंह बढ़ा दुष्ट आदमी था राजा बनते ही उसने परजा को दुख देना शुरू कर दिया राणी के पास परजा की शिकायतें आती थी लेकिन वो उनकी अनसुनी कर देती थी अब तो परजा में असंतोश फैलने लगा परजा अच्छी तरह समझ गई थी कि ये सब राणी की ही सोची समझी साजिश है धीरे धीरे दो माह गुजर गए लोग अपने काम धाम में इतने डूब गए कि राजा के अत्याचारों को सहन करने की आदत सी पड़ गई तभी प्रजा के बीच विक्रम सिंह आकर रहने लगा उसने प्रजा की सहायता करके प्रजा का दिल जीतना शुरू कर दिया प्रजा ने अपने दुख का कारण उसे बताया उसने लोगों से कहा कि तुम लोग चिंता मत करो मैं गुप्त रूप से खोज करूँगा कि राजा सहाब इस समय जीवित है या मर गए विक्रम सिंह ने उस राजा सज्जन सिंह का भी अपने काम से दिल जीत लिया सज्जन सिंह ने विक्रम सिंह की प्रतिभा को देख कर उसे अपनी सेना का सेना पती बना दिया कहते हैं उन दिनों ये पद बढ़ी ही प्रतिष्ठा का पद माना जाता था अब तो विक्रम सिंह का आना जाना महल में भी होने लगा एक दिन उसने ताढ़ लिया कि जब कभी वो महल में आता है और रानी के कमरे में पिंजरे में बंद कबूतर की ओर देखता है तो कबूतर उसे बढ़े ही गौर से देखता है आखिर ऐसा क्यों है? इसके पीछे का कारण क्या है? वो बार-बार सोचने लगा कि एक पक्षी ऐसा क्यों करता है? इन प्रश्णों ने विक्रम सिह को बेचैन कर दिया था अब वो सोचने लगा कि कबूतर को हासिल कैसे करें? तभी इस बात का पता लग सकता है लेकिन क्या रानी उसे ये कबूतर देने के लिए राजी हो जाएगी? शायद वो ऐसा कभी नहीं करेगी वो कबूतर के बारे में जानने के लिए राजदरबार के छोटे बढ़े सभी लोगों से मिला कोई भी कबूतर के बारे में ठीक से नहीं जानता था अंत में वो प्रधान मंत्री से मिला प्रधान मंत्री ने भी बताया कि ये तो मैं भी नहीं जानता हूँ कि कबूतर को राजमहल में कौन लाया है पर इतना मालूम है कि रानी साहिबा राजा की तरह इस कबूतर के प्राण ठिकाने रखती है वो इस कबूतर को किसी भी कीमत पर किसी दूसरे को देने को तयार नहीं होगी इसलिए मेरी बात मानो और कबूतर को प्राप्त करने का विचार मन से निकाल दो प्रधान मंत्री के शब्दों ने विक्रम सिह की शंका को और बढ़ा दिया वो समझ गया कि कबूतर किसी विशेश रहस्य को छुपाय हुए है अतह उसने मनहीमन प्रतिग्या की कि मैं इस कबूतर को प्राप्त करके ही दम लूँगा दोस्तों संयोग से दूसरे दिन पडोसी राजा ने सज्जन सिह के नगर पर चरहाई कर दी राज्य के मंतرियों, सैनिकों और सेना नायकों ने बढ़ी वीड़ता के साथ शत्रूं का सामना किया लेकिन विक्रम सिन्ह ने ऐसी वीड़ता और पराक्रम दिखाया कि शत्रू सेना मैदान छोड़कर भाग खड़ी हुई विक्रम सिंह ने शत्रू राजा को पकड़ लिया फिर उसे नए राजा के सामने पेश कर दिया नए राजा ने अपने मंत्रि परिशत से परामर्ष लिया कि शत्रू के साथ कैसा व्यभार किया जाए राजा की पत्नी जो एक जादू गर्नी थी और नए राजा की बुआ थी वो कहने लगी विक्रम सिंह इस शत्रू को तो हम जो कुछ सजा देंगे उसे सारी प्रजा देखेगी मगर हम तुमसे बहुत खुश है तुमने अपनी वीरता से हमारे राज्य की रक्षा की है मित्रों विक्रम सिंह की बात सुनकर राणी संकट में पड़ गई लेकिन वो वचन दे चुकी थी अता उसने कबूतर सहित सोने का पिंजरा विक्रम सिंह को दे दिया उसने सोचा कि राजा से वैसे भी उसे कोई मतलब नहीं है विक्रम सिंह कबूतर को लेकर अपने घर आया कबूतर अभी भी उसकी और गौर से देख रहा था अचानक विक्रम सिंह की नजर कबूतर के गले में पढ़ी एक सोने की चेन पर पढ़ी विक्रम सिंह ने पिंजरे में हाथ डाल कर कबूतर के गले से उस सोने की चैन को खोल दिया देखते ही देखते वो कबूतर गायब हो गया और राजा सरवन सिंह प्रकट हो गए तब राजा ने बताया कि मेरी राणी ने ही मुझे कबूतर बनाया है और इस समय जो राजा है ये मेरी राणी का भतीजा है विक्रम सिंह ने राजा से कहा महराज अभी आप रानी के सामने प्रकट ना हो वरना वो फिर आपको कबूतर बना देगी मैं जैसा बताता जाओं आप वैसा ही करते जाए इतना कहकर विक्रम सिंह राजा को गुप्त मार्ग से महल के बाहर निकाल कर अपने घर भेज दिया इसके बाद वो अपनी पतनी कनका के पास पहुँचा उसने अपनी पतनी से कहा हे प्रियर मुझे कोई ऐसी तरकीब बताईए जिससे वो दुष्ट राणी मारी जाए कनका ने बताया कि राणी की जान महल में पूर्व दिशा की और गड़ी हुई एक कील में है वो कील राणी के महल की दीवार में गड़ी हुई है यदि कोई आदमी उस किल को उखाड कर तुरंत आग में डाल दे तो रानी का सारा जादू समाप्ध हो जाएगा और वो तुरंत तडप तडप कर मर जाएगी विक्रम सिंह ने रानी के कमरे में जाने का बहाना ढूंडने लगा एक दिन रानी ने महल में भोजन का आयोजन किया विक्रम सिंह को राणी के कमरे में जाने का अवसर मिल गया वो कमरे में प्रवेश करके सीधा कील की ओर बढ़ा उसने कील ढूंड कर उखाड ली फिर उसे आग में डाल दिया देखते ही देखते राणी तड़प तड़प कर मर गई दूसरे दिन राजा ने विक्रम सिंह की सहायता से नए राजा को भी मार कर भगा दिया अचानक ये परिवर्तन देखकर प्रजा की खुशी का ठिकाना नहीं रहा अत्याचारी राजा और राणी का अंत देखकर लोगों ने जगह जगह उत्सव मनाया जब राजा सब तरफ से निश्चिंत हो गए तो उन्होंने विक्रम सिंह का सारवजनिक अभिनंदन किया और विक्रम सिंह राजा से विदा लेकर अपने नगर को चला आया दोस्तों कहते हैं कि जिस स्त्री का परपुरुष से प्रेम संबंध हो वो अपने पती को कभी भी मरवा सकती है जिस स्त्री के मन में अत्यधिक लालच हो और उसका पती उसके बीच की बाधा हो तो वो अपने पती को हानी पहुँचा सकती है जिस स्त्री के गुप्त रहस्य हो यदि पती जानता है और उसे अपने पकड़े जाने का भय हो तो ऐसे में भी वो अपने पती का अहित कर सकती है दोस्तों उम्मीद करता हूँ कहानी अच्छी लगी होगी तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक और चर्चा के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जए श्री कृष्णा